हेलो एवरीवन, आइए देखें आज के The Hindu अखबार की मुख्य सुर्खियां। शुरू करते हैं फ्रंट पेज से। India bombs Jaish camp in Pakistan Balakot. Pulwama हमले के 12 दिनों बाद इंडियन एयरफोर्स ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के सबसे बड़े टेरर ट्रेनिंग कैंप पर बॉम्बिंग की। ये ऑपरेशन 12 मिराज 2000 फाइटर जेट्स के जरिए किया गया, जिन्होंने उस कैंप पे एक टन के पांच बम गिराए। ये कैंप पाकिस्तानी प्रोविंस खैबर पाख्तूनख्वा में स्थित था, जो कि लाइन ऑफ कंट्रोल एलओसी से 70 किलोमीटर अंदर था। आइए देखते हैं इसकी कुछ डिटेल्स। यहाँ मैप में आप देख सकते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल के उस तरफ है बालाकोट, जहां पर मिराज 2000 ने मंगलवार की सुबह तीन बज के चालीस मिनट पे बॉम्ब गिराए थे। ये पूरा मिशन तकरीबन डेढ़ से दो घंटे चला। कथित तौर पर बालाकोट जैश ए मोहम्मद का सबसे बड़ा ट्रेनिंग फैसिलिटी थी, जहां पे डेढ़ सौ रिक्रूट्स थे। पुलवामा हमले के बाद कई लॉन्च पैड्स को एलओसी से पीछे हटा लिया गया और मिलिटेंट्स उनके केडर्स बालाकोट चले गए। इंटेलिजेंस आकलन के अनुसार वहां तकरीबन 300 मिलिटेंट्स मौजूद थे। हालांकि भारतीय गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया, ऑफिशियल रिस्पांस नहीं है कि कितने टेररिस्ट मारे गए हैं। आइए देखिए एयरक्राफ्ट और एम्यूनिशन की जानकारी जो कि इस मिशन में यूज की गई थी। इस मिशन में मिराज 2000 फाइटर जेट यूज किए गए थे हमले के लिए। ये फाइटर जेट्स स्पाइस 2000 और क्रिस्टल मेज MK2 से लैस थे, जिन्हें AGM 142 पपाई भी कहा जाता है, जिन्हें इजराइल से प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशंस के तौर पे लिया गया था। 60 से 100 किलोमीटर की स्टैंड ऑफ रेंजेस के साथ ये फाइटर जेट काफी दूरी से युद्ध सामग्री फायर कर सकते हैं। अब एक नजर डालते हैं इस मिशन की टाइमलाइन पे। आईएएफ के ग्वालियर एयरबेस से 12 मिराज 2000 फाइटर जेट ने टेक ऑफ किया। निगरानी और मूल्यांकन के लिए एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल यूएवी को हवा में रखा गया था और Israeli Falcon and indigenous Netra early warning aircraft को इस मिशन की निगरानी के लिए तैनात किया गया था। इसके साथ ही एक I L seventy eight mid air refuelling tanker ने आगरा से टेक ऑफ किया। और आखिर में फॉरेन सेक्रेटरी विजय गोखले ने यह कहा कि फाइटर जेट्स ने बालाकोट के एक टेरर कैंप पे बमबारी की, जिसमें तकरीबन पांच से छह बराक्स थे।
Next is Assam to cut pay of staff who neglect parents. मंगलवार को असम की सरकार ने एक तीन सदस्य कमीशन का गठन किया ताकि पे कट पॉलिसी के केसेस सुने जा सके, जिसके परिकल्पना अनुसार कर्मचारियों को अपने आश्रित माता-पिता और फिजिकली चैलेंज भाई बहनों की देखभाल करनी होगी। इस तीन सदस्य कमीशन को नाम दिया गया है Pranam, parents responsibility and norms for accountability and monitoring. और ये कमीशन चीफ कमिश्नर वीवी प्यारेलाल के नेतृत्व में है। असम के वित्त मंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने 2017 में ये कहा था कि ऐसा कानून लाया जा सकता है जिसके अंतर्गत माता-पिता की देखभाल करना जरूरी है। ये पॉलिसी पिछले साल अक्टूबर 2 को लागू की गई। इसके अंतर्गत अगर कोई कर्मचारी अपने आश्रित माता-पिता और फिजिकली चैलेंज्ड भाई बहनों को अनदेखा करने का दोषी पाया गया तो उसे अपनी सैलरी में से, अपनी पे में से 10 से 15% का परित्याग करना होगा। और ये काटे हुए पैसे या तो उसके माता-पिता या उसके भाई बहन के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। Next is WHO Ministry Conclave on Yoga Benchmark. Ministry of AYUSH और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एक तीन दिन के कॉन्क्लेव का संयुक्त रूप से आयोजन कर रही है ताकि WHO के document benchmarks for training in yoga, yoga जो कि मंगलवार को शुरू होने वाला है, उसका रिव्यू किया जाए। अपनी वैश्विक रणनीति के तहत WHO yoga के इस डॉक्यूमेंट को विकसित कर रहा है ताकि इस पारंपरिक और पूरक चिकित्सा की गुणवत्ता, सुरक्षा और प्रभावकारिता, सेफ्टी, क्वालिटी एंड एफिकेसी को और सुदृढ़ और मजबूत किया जा सके। Next is declaring 5 year IT returns a must for poll candidates. मंगलवार को केंद्र सरकार ने एक नोटिफिकेशन, एक अधिसूचना जारी की जिसके अंतर्गत कैंडिडेट्स को अपने खुद के, अपने जीवन साथी के, अपने आश्रितों पर और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के पिछले 5 साल के इनकम टैक्स रिटर्न्स बताने होंगे और अपनी टोटल इनकम डिक्लेयर करनी होगी, जैसा कि इनकम टैक्स रिटर्न्स में बताया गया है। इस अधिसूचना में यह कहा गया है कि फॉर्म 26 एफिडेविट में परिवर्तन लाए गए हैं जो कि नॉमिनेशन पेपर के साथ सबमिट किया जाता है और अब आगे से कैंडिडेट्स को अपना permanent account number, PAN number भी देना होगा।
Next is when 12 war planes locked on to the target. ये चीज तो हम पहले ही देख चुके हैं कि कैसे हमारे 12 मिराज फाइटर जेट्स ने एलओसी क्रॉस करके बालाकोट में जाके टेरर कैंप्स पर बमबारी की और उन्हें नष्ट कर दिया। और हमारे फॉरेन सेक्रेटरी विजय गोखले ने यह दावा किया कि मंगलवार को हमारी भारतीय सेना ने बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के सबसे बड़े ट्रेनिंग कैंप पर बमबारी की। और वहीं पाकिस्तान का ये क्लेम है, जो दावा इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन के डायरेक्टर जनरल आसिफ गफूर द्वारा किया गया था। उनका ये कहना है कि भारतीय एयरक्राफ्ट ने मुजफ्फराबाद सेक्टर से घुसपैठ की और पाकिस्तानी वायुसेना की समय पर और प्रभावी प्रतिक्रिया के कारण भारतीय वायुसेना ने वापस रिटर्न होते हुए, वापस भागते हुए जल्दबाजी में वो बॉम्ब गिरा दिए थे जो कि बालाकोट के पास गिरे। इससे कोई हताहत या नुकसान नहीं हुआ है। आइए देखें 2016 और 2019 में भारतीय प्रतिक्रिया की तुलना। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक का रीजन था उरी आतंकी हमला, जिसमें 19 सोल्जर्स, हमारे 19 जवान शहीद हो गए थे। और 2019 के एयर स्ट्राइक का रीजन था पुलवामा आतंकी हमला, जिसमें हमारे 40 सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए थे। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक का मॉडस ऑपरेंडी यानी कि काम करने का ढंग था कि चार टेररिस्ट आर्मी बेस में घुस आए थे। और 2019 के एयर स्ट्राइक का मॉडस ऑपरेंडी था कि एक आत्मघाती हमलावर विस्फोट विस्फोटकों से लदी एक कार को लेके काफिले में, सीआरपीएफ के काफिले में घुस गया। ये एक चीज दोनों में कॉमन है कि इन हमलों की जिम्मेदारी ली थी जैश ए मोहम्मद ने। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक की भी जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद ने ली थी और 2019 के एयर स्ट्राइक की भी जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद ने ही ली थी। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक का रिस्पॉन्स टाइम था 11 दिन और 2019 के एयर स्ट्राइक का रिस्पॉन्स टाइम था 12 दिन। टाइप ऑफ रिस्पॉन्स, प्रतिक्रिया का प्रकार। 2016 में ये था ग्राउंड बेस्ड सर्जिकल स्ट्राइक, जबकि 2019 में ये एक हवाई हमला था। रिसोर्सेज यूज्ड, 2016 में आर्मी पैरा स्पेशल फोर्सेस का इस्तेमाल किया गया था और 2019 में मिराज 2000 फाइटर जेट्स। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक की घोषणा डीजीएमओ लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह द्वारा की गई थी, जबकि 2019 के एयर स्ट्राइक की घोषणा फॉरेन सेक्रेटरी विजय गोखले द्वारा की गई थी। 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक का टारगेट एरिया था पीओके और 2019 के एयर स्ट्राइक का टारगेट एरिया था पाकिस्तान। 2016 में टारगेट था टेररिस्ट लॉन्च पैड एलओसी के पास जो थे और 2019 में टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप।
पाकिस्तानी प्रतिक्रिया 2016 के सर्जिकल स्ट्राइक में पाकिस्तान ने इस बात से बिल्कुल इनकार कर दिया था, जबकि 2019 के एयर स्ट्राइक में पाकिस्तान ने प्रवेश को कंफर्म किया है कि हाँ, भारतीय वायुसेना द्वारा एंट्री की गई है, एलओसी पार की गई है, लेकिन कोई भी डैमेज नहीं हुआ है। आते हैं आखिरी पेज पर हमारी आज की आखिरी खबर के लिए। Angkor did not suffer a sudden collapse. सोमवार को पब्लिश हुई एक स्टडी के अनुसार अंकोर खमेर एम्पायर की प्राचीन राजधानी, एंशिएंट कैपिटल, इसका अंत धीरे धीरे हुआ होगा, ना कि एक कैटास्ट्रॉफिक कोलैप्स, एक भयावह पतन। मिस्टर पेनी, जो कि एक आर्कियोलॉजिस्ट है, उनका ये कहना है कि चौदहवीं सदी के पहले कुछ दशकों में land use, wood burning, destabilise vegetation और सॉइल इरोजन में गिरावट देखा गया और चौदहवीं सदी के अंत में सदर्न मोस्ट अंकोर यानी दक्षिणी अंकोर थोम में बहुत ज्यादा वेजिटेशन, बहुत ज्यादा पेड़ पौधे उगने लगे थे और मैनेजमेंट बाय इम्प्लीकेशन, निहितार्थ द्वारा प्रबंधन तकरीबन रुक चुका था। इसी के साथ हमारा आज का The Hindu का विश्लेषण यहीं समाप्त होता है। The Hindu current affairs के डेली videos Hindi में देखने के लिए हमारे YouTube channel aashahyoungias को सब्सक्राइब करें। बेल का बटन दबाना ना भूलें।